नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल स्टडी विद Akash में। दोस्तों, आज जो हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे वो है हिंदी स्वरों का वर्गीकरण। कल जो आपने पढ़ा वो था वर्णमाला और स्वर के बारे में, तो उसी के आगे की वीडियो हम लोग आज स्टार्ट करेंगे। तो अगर आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले वो वीडियो देख लें। दोस्तों, जैसा कि कल हमने पढ़ा कि स्वर कितने प्रकार के होते हैं, तो आप लोग को पता होगा स्वर तीन प्रकार के होते हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग हिंदी स्वरों का वर्गीकरण करेंगे। तो सबसे पहले बात आती है स्वरों का वर्गीकरण। तो हिंदी में स्वरों का जो वर्गीकरण है वो कई प्रकार से हुआ है। सबसे पहले बात करें अगर, तो सबसे पहले जिह्वा के आधार पर किया गया है। जिह्वा के आधार पर कितने प्रकार के स्वर बांटे गए हैं दोस्तों? तीन प्रकार के बांटे गए हैं। ये आपको याद रखना है, प्रश्न यहीं से डायरेक्टली पूछेगा। फिर आता है कौन कौन से, तो तीन प्रकार हो गए आपका। पहला हो गया अग्र स्वर, दूसरा हो गया मध्य या केंद्रीय स्वर, और तीसरा हो गया आपका पश्च स्वर। एक एक करके हम लोग सबको देखेंगे। सबसे पहले बात करते हैं अग्र स्वर की। तो जैसा कि कल मैंने आपको बताया था कि हिंदी में आप परिभाषा से ही रटिए, ठीक है। जैसे अग्र स्वर यानी अग्र का मतलब तो आप लोग जानते ही होंगे, आगे से, ठीक है। और ये किस प्रकार बांटा गया है? जिह्वा के आधार पर बांटा गया, जिह्वा यानी जीभ। तो देखिए अग्र स्वर यानी ऐसे स्वर जिनके उच्चारण में जिह्वा का अगला भाग ऊपर उठता है, वे क्या कहलाते हैं? वे हमारे अग्र स्वर कहलाते हैं। फिर आता है अग्र स्वर की टोटल संख्या कितनी है, तो आपको सीधा आंसर देना है चार, ठीक है। कौन कौन सी, तो मैं इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूँ। आपने दोस्तों कई मोबाइल गेम्स खेले होंगे, तो आपको पता होगा कि एक मोबाइल कंपनी है ई ए, ठीक है। ई ए याद रखिए, ई ए यानी अग्र यानी पहले कंपनी, ठीक है। ई से हो गई आपकी ई वाली फैमिली यानी ई ई, और ए से हो गई आपकी ए वाली फैमिली, यानी अग्र स्वर में हमारी ई ए फैमिली रहती है, ई ए परिवार रहता है, ठीक है। और इनकी टोटल संख्या होती है चार। ये कौन कौन से हैं? ये है ई ई ए आई, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं स्वर के दूसरे प्रकार की, जिह्वा के आधार पर जो बांटा गया है वो है मध्य या केंद्रीय स्वर। इसकी जो परिभाषा है वो यह है कि ऐसे स्वर जिनके उच्चारण में जिह्वा का मध्य भाग कार्य करता है वे क्या कहलाते हैं? मध्य स्वर कहलाते हैं। इनकी दोस्तों जो संख्या है वो है सिर्फ एक, और वो है छोटा आ। क्या है? छोटा आ। अब देखिए जादू होने वाला है। आपने दो याद कर लिए, एक तो अग्र स्वर, दूसरा मध्य स्वर। आपको पश्च स्वर याद करने की जरूरत ही नहीं। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ ये आइए समझते हैं। तो सबसे पहले बात करें पश्च स्वर की, तो परिभाषा तो आप समझ ही गए होंगे अगर आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं। यानी ऐसे स्वर जिनके उच्चारण में जिह्वा का पिछला भाग कार्य करता है। यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गई है, यहाँ पे पश्च कर लीजिएगा, ठीक।
तो ऐसे स्वर जिनके उच्चारण में जिह्वा का पश्च भाग कार्य करता है, वे हमारे क्या कहलाते हैं? पश्च स्वर कहलाते हैं। अब इसको याद करने की ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि हम लोगों ने अग्र स्वर याद कर लिया क्या होते हैं, मध्य स्वर क्या होता है, ये भी याद कर लिया है। तो शेष जितने भी स्वर बचे वे दोस्तों क्या हो गए? वे हमारे हो गए पश्च स्वर। अगर आपको याद ही करना है तो आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। अब जो बात करते हैं स्वरों का वर्गीकरण और किन किन आधार पर किया गया है तो और दोस्तों जो किया गया है वो है जीवा की ऊंचाई के आधार पर या मुख द्वार के आधार पर। ये टोटल कितने प्रकार से किया गया है? तो ये किया गया है चार प्रकार से। संख्या आप लोग याद रखिए कि आपसे अगर पूछ लेगा जीवा की ऊंचाई के आधार पर स्वर कितने प्रकार के हैं तो आपको बताना है चार, ठीक है। या आपसे पूछे मुख द्वार के आधार पर स्वरों को कितने प्रकार से बांटा गया है, तब भी आपका आंसर चार ही रहना चाहिए। अब सबसे पहले देखते हैं समवृत स्वर। नाम से स्पष्ट है समवृत, यानी समवृत का जो अर्थ होता है वो होता है कम खुला हुआ, यानी जिन स्वरों के उच्चारण में मुख कम खुले वे क्या कहलाते हैं? समवृत स्वर कहलाते हैं। कौन से स्वर? समवृत स्वर। अब यहाँ आपको ई और यू याद रखना है। ई यू का मतलब हो गया यहाँ समवृत में ई यू परिवार रहता है। ई से आपका ई ई हो गया और यू से आपका उ उ हो गया, यानी समवृत में कौन सा? ई यू परिवार। और ये परिवार कहाँ रहता था दोस्तों? अग्रस्वर में रहता था। अब बात करते हैं दूसरे प्रकार की, तो दूसरा है अर्ध संवृत। नाम से स्पष्ट है, यानी जिन स्वरों के उच्चारण में मुख संवित स्वरों से थोड़ा अधिक खुलता है, ठीक है, मतलब उसमें थोड़ा कम खुलता था, इसमें थोड़ा ज्यादा खुल रहा है, तो ये क्या कहलाते हैं? अर्ध स्वर कहलाते हैं, अर्ध संवृत स्वर। इनकी दोस्तों जो संख्या होती है वो होती है दो, और ये कौन कौन से हैं? ये है ए और ओ। फिर अब बात करते हैं विवृत स्वर की। विवृत यानी वृत्त के समान, अर्थात जिसमें मुंह अधिक खुला हुआ हो, यानी जिन स्वरों के उच्चारण में मुख अधिक खुलता है उन्हें विवृत स्वर कहते हैं। ये आप सिंपली याद कर सकते हैं, इसकी संख्या एक होती है, ये होता है बड़ा आ। क्या होता है दोस्तों? बड़ा आ। अब लास्ट में बचा अर्ध विवृत, आपको याद करने की जरूरत नहीं क्योंकि आप ऊपर तीन याद कर चुके हैं, तो जो बचा वो हमारा क्या हो जाएगा? अर्ध विवृत। बाई चांस आपसे जैसे पूछता है निम्नलिखित में से कौन सा अर्ध विवृत स्वर है, तो अगर आपने संवृत, अर्ध संवृत और विवृत याद किया हुआ है तो उसमें से कोई होगा तो वो तो होगा नहीं, बाकी जो शेष बचा वही हमारा अर्ध विवृत हो जाएगा। चलिए अब बात करते हैं जो स्वर का विभाजन किया गया है ओष्ठाकृति के आधार पर। सिंपली लैंग्वेज में इतना समझिए, होंठ के आधार पर ये किया गया है दोस्तों दो प्रकार से, कहीं कहीं पे तीन प्रकार भी लिखा है लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना, ये दो ही प्रकार से किया गया है।
सबसे पहले बात करते हैं वृत्ताकार स्वर, फिर आता है आवृत्ताकार स्वर। हिंदी की यही सबसे अच्छी खासियत है इसमें नाम से ही सब पता चल जाता है। जैसे कह रहा वृत्ताकार स्वर, यानी वृत्त के समान, ऐसे स्वर जिनके उच्चारण में होठों का आकार गोल हो जाए, वे क्या कहलाते हैं? वृत्ताकार स्वर कहलाते हैं। उ उ, ओ औ, मेरे साथ दोहराइए, उ उ, ओ, औ। देखिए आपका जो होठ है वो गोल हो गए हैं। अब आपको आवृत्ताकार स्वर याद करने की ज़रूरत नहीं, शेष जितने भी स्वर होंगे वे हमारे आवृत्ताकार होंगे। फ़िलहाल हम लोग एक बार देख लेते हैं आवृत्ताकार, यानी जिन स्वरों के उच्चारण में होठ गोलाकार ना खुलकर किसी अन्य आकार में खुले, उन्हें आवृत्ताकार स्वर कहते हैं। जैसे आ आ, ई ई, ए, ऐ, ठीक। इनकी दोस्तों जो संख्या होती है वो होती है छः, आपको याद करना चाहिए। अब हम लोग देखेंगे इसी के आधार पर पाँच एमसीक्यूज जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। सबसे पहला प्रश्न आपसे ये बनता है कि जिह्वा के आधार पर स्वरों का वर्गीकरण कितने प्रकार से किया गया है। आपके ऑप्शन है, ऑप्शन एक है तीन, चार, पाँच, छः। अब उम्मीद है अगर आपने मेरी वीडियो अच्छे से देखी होगी तो आपको इसका आंसर पता होगा। इसका आंसर है दोस्तों तीन। कौन कौन से होते हैं? अग्र स्वर होता है, मध्य स्वर होता है, इसको केंद्रीय स्वर भी बोलते हैं, और सबसे आखिरी होता है पश्च स्वर। अब बात करते हैं दूसरे प्रश्न की। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा केंद्रीय स्वर है? अब देखिए, मैंने इसीलिए कहा था कि आप कोई भी टॉपिक पढ़िए तो जड़ से ही पढ़िए। मैंने आपको बताया था कि जिह्वा के आधार पर स्वरों को तीन प्रकार से विभाजित किया गया है, जिसमें दूसरा प्रकार था केंद्रीय स्वर या मध्य स्वर। यही प्रश्न आपसे पूछ रहा है और ऐसे ही एग्जाम में आपसे घुमा के पूछेगा भी। तो इसका आंसर दोस्तों सिंपली हो जाएगा छोटा, ठीक है, आप लोग इसको नोट कर लीजिए। फिर आता है निम्नलिखित में से कौन सा विवृत स्वर है। जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि मुख द्वार के आधार पर स्वर चार प्रकार से बांटे गए हैं, संवृत, अर्धसंवृत, विवृत और अर्धविवृत। तो विवृत हो जाएगा यानी ऐसे स्वर जिनके उच्चारण में मुख पूरा खुला रहे। इसमें जो है पहला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी बड़ा। फिर आता है अग्र स्वर में कितने स्वर होते हैं। अब आप बताइए अग्र स्वर में कितने स्वर होते हैं? नहीं पता आपको, मैं बताता हूँ। मैंने आपको जब बताया था कि जिह्वा के आधार पर स्वरों को तीन प्रकार से बांटा गया है, अग्र स्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर। जिसमें अग्र स्वर था तो मैंने आपको ये बताया था कि अग्र स्वर में एक फैमिली रहती है, उसका नाम है ई ए फैमिली, ठीक है। ई के दो बच्चे हैं, एक छोटी ई एक बड़ी ई। ए के भी दो बच्चे हैं, एक ए है और एक ए है, यानी इनकी टोटल संख्या दोस्तों कितनी हो गई? चार। हमारा करेक्ट आंसर होगा चार। अग्रस्वर की संख्या होती है चार। अब एक प्रश्न मैं बताना भूल गया हूँ तो उसको मैं यहीं पे एमसीक्यूज के रूप में करा दूंगा, इसीलिए आप वीडियो को हमेशा पूरा देखें। सबसे पहले जो ये प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से अयोगवाह हैं, ठीक, तो आपको इसका आंसर देना है। आपके ऑप्शन है अनुस्वार और विसर्ग, व्यंजन, उ या ई।
तो इसका दोस्तों जो आंसर होगा वो होगा अनुस्वार और विसर्ग। अनुस्वार दोस्तों ये होती है अंक की बिंदी और विसर्ग होता है ये आपका, ठीक है। इनको अनुस्वार और विसर्ग को अयोगवाह कहते हैं। और फिर एक क्वेश्चन बनता है कि इनको अयोगवाह किसने कहा? तो आपका सीधे आंसर रहेगा आचार्य किशोरी दास वाजपेयी जी ने, ठीक है। ये इसलिए कहा क्योंकि ये ना तो स्वर है ना तो व्यंजन है, ये स्वर के बाद में आते हैं और व्यंजन के पहले आते हैं, इसीलिए इनको अयोगवाह कहा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।